सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम। तो दोस्तों यदि आप लोग सीआईएसएफ कांस्टेबल फायरमैन ग्यारह सौ उनचास पोस्टों में फिजिकल कंप्लीट कर लिए हैं और एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आज हम आप लोगों को जो सिलेबस बताने वाले हैं, आप लोग बस उतना तैयारी कर लीजिए, आपका सिलेक्शन पक्का है। तो यदि आप लोग एग्जाम की तैयारी करते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिए। आज हम आप लोगों को जो महत्वपूर्ण सिलेबस है, जो महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है, जो आपके CISF fireman के एग्जाम में पूछे जाएंगे, जीके से, जीएस से, हिंदी से, रीजनिंग से और मैथ से, सारी चीज़ें आज हम आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो इसी बात पे एक बार वीडियो को आप लोग कर दीजिए लाइक, शेयर, और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और जैसे ही CISF fireman ग्यारह सौ उनचास पोस्टों का एग्जाम का मतलब लिखित परीक्षा का एडमिट कार्ड जारी होगा या कोई डेट, कोई न्यूज आता है तो हम आप लोगों को फटाफट बता देंगे कि मेरे प्यारे भाइयों, आप लोगों का एग्जाम इस डेट से इस डेट में होने वाला है, तैयारी में लग जाइए। और हम जनवरी से इसका क्लास भी प्रारंभ करने वाले हैं। तो चलिए सीधा चलते हैं नोटिस पे, जो CISF Fire का नोटिस है उस पे, और दिखाते हैं आप लोगों को सिलेबस, क्या निगेटिव मार्किंग है, कितना कितना प्रश्न कहाँ से पूछा जाएगा, आपका जो एग्जाम का लेवल है वह क्या रहेगा, दसवीं या बारहवीं, सारी चीज़ें इसी वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, यही वो नोटिस है और इसी नोटिस में सारा कुछ बताया गया है सीआईएसएफ के बारे में। तो दोस्तों सिलेक्शन लेना है तो ध्यान से सुन लीजिए, आप लोग देख लीजिए जिस तरह से बीएसएफ ट्रेड्समैन का एग्जाम हुआ था, सेम उसी तरह से आप लोगों का भी एग्जाम होगा। तो चलिए यहाँ से शुरुआत होता है रिटेन एग्जामिनेशन का खेल। और देखिए यहाँ पर बता दिया गया है कि जो स्टूडेंट पीटी पीएसटी में पास हो गया है भाई, उसका हम सौ क्वेश्चन उनसे पूछेंगे और वहाँ पर आप लोगों को सौ नंबर में से सौ नंबर का क्वेश्चन रहेगा, प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा, जिसमें पार्ट ए में आप लोगों को रीजनिंग रहेगा जो पच्चीस नंबर का रहेगा, पच्चीस मार्क का रहेगा। जनरल नॉलेज रहेगा जिसमें जीके जीएस रहेगा, पच्चीस नंबर का रहेगा, पच्चीस नंबर का बच, बच, होगा। फिर देखिए पार्ट सी में मैथ रहेगा, पच्चीस क्वेश्चन रहेगा, पच्चीस नंबर का। फिर इंग्लिश, इंग्लिश या हिंदी दोनों में से आप किसी एक रख सकते हैं, पच्चीस में से पच्चीस रहेगा, समझ गए। अब आपका GK GS Hindi reasoning math का सभी का क्वेश्चन इंग्लिश और हिंदी दोनों में रहेगा। समय मिलेगा आप लोगों को एक सौ बीस मिनट, समझ गए। अब देखिए यहाँ पर, और एग्जाम के समय आप लोगों को बायोमेट्रिक किया जाएगा, मतलब अंगूठा चेक किया जाएगा। देखिए यहाँ पर दिया गया computer based test CBT mode only, the shall be no negative mark, मतलब निगेटिव मार्क भी नहीं है, समझ गए। और इसका जो आप लोगों का एडमिट कार्ड है यह सीआईएसएफ के वेबसाइट पर बता दिया जाएगा, समझ गए। और यहाँ पर tentative answer key written examination will be placed the CISF के वेबसाइट पर, मतलब इस पर आप लोगों को आंसर की भी मिलेगा। अब देखिए यहाँ पर आप लोगों को बारहवीं लेवल से एग्जाम में प्रश्न आएगा। देखिए साइंस सब्जेक्ट बारहवीं लेवल से आप लोगों का प्रश्न आएगा, गौर कीजिए इस प्रश्न में बारहवीं लेवल का। अब बात करते हैं कि देखिए जीके में कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो देखिए दोस्तों जीके में हो गया भारतीय संविधान, भारतीय इतिहास, भूगोल, समझ गए, इस सब पे ज़्यादा ध्यान दीजिए। जीएस में हो गया आपका जीव विज्ञान, फिजिक्स, केमिस्ट्री से कुछ कम ही प्रश्न आते हैं, इस पे ज़्यादा ध्यान दीजिए। और भारतीय संविधान में समझ गए आप लोग, जीके में भारतीय इतिहास, भूगोल, इस पे ज़्यादा ध्यान दीजिए। और इस पे आप लोगों को सामान्य विज्ञान में आज सबसे ज़्यादा जीव विज्ञान जो मानव संबंधित प्रश्न है उस पर ज़्यादा ध्यान दीजिए। अब मैथ में आप लोगों को क्षेत्रमिति, समय और काम, समय दूरी, इस सब पे ज़्यादा ध्यान दीजिए। और हिंदी में आप लोगों को मुहावरा, समझ गए, अपठित गद्यांश, अलंकार, छंद अलंकार, और इसके बाद आप लोगों को पर्यायवाची शब्द, इस प्रकार के प्रश्न की आप लोग तैयारी कीजिए यदि सिलेक्शन लेना है तो। तो दोस्तों तैयारी में लग जाइए और 25-25 क्वेश्चन पूछा जाएगा आप लोगों को, समझ गए। एग्जाम ऑनलाइन होगा, ये कान खोल के सुन लीजिए। यहाँ पर देखिए बता दिया गया है, आप लोग फिर से देख लीजिए, सीबीटी, सीबीटी मोड आप लोगों को ऑनलाइन होगा एग्जाम। तो दोस्तों यदि आपके पास कोई भी परेशानी है तो आप लोग नीचे कमेंट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।